उज्जे महाराश्री को कोटी-कोटी नमन महाराश्री स्री रादि रादे शैनिक जी जूनागर्ड गुजरात से राधा वल्लव श्री हरिवेंच डंबर्ट प्रणाम महाराश्री महाराश्री पिछले पांच सालों से जीवन में अंधकार चाया हुआ है कभी भी सफलता नहीं मिल रही है जीवन में आगे क्या करूँ क्या ना करूँ समझ नहीं सफलता किसे एक माना है आपने महाराश्री श्री जी मैं पढ़ाई पुरी की और मैंने स्री जी से कहा कि मैं अब क्या करूँ उन्होंने मुझे कुछ संकेत दिये थे कि आप शरकारी में जाई और आप रभू की शेवा करिए फिर सफलता नहीं मिल रही उसमें ए desafarm में और अब है आप हमारी बात समझे आपको शिरी जी ने संकेत किया आप सफलता ने पनाद फकाए दोनों बाते जुटी है नो दोनों बाते जुटी है आप शत्य को स्वैकार कीजे सिरी जी के संकेत को आप जानने लगे आप सिरी जी के संकेत संकेत तो तभी जब आप उनकी मन की बात जान ले न तो आप कितने बड़े शिद्ध हो गए और फिर सफलता किसकी चाहे तो प्रकत ही जननी की आप सिरी जी के संकेत को जान जाओगे तो सिरी जी के प्रेम की सफलता चाओगे लोकवत नहीं और ये लोक की सफलता सुनो पहले प्रारब्द कैद ही नहीं इसकी सफलता के लिए सिरी जी प्रारथरा मत करो हमारी बात समझना विद्यारण जी एक बहुत बड़े महापुरुष्वे है उन्होंने अपने माता पिता को शुखी करने के लिए धन प्राप्ती के लिए गायत्रे अनुष्ठान किया ब्रामार कुल में जन मुदा था एक पुरश्चरण 24 लाग कायत्री होता है उन्होंने एक पुरश्चरण क्या दो पुरश्चरण क्या एक बार भी कोई धन की प्राप्ती नहीं आखिरी में उन्होंने शन्यास लिया जे शन्यास लिया माता अगायत्री प्रगठ हो गए उनका बिंद्राशन भी मांगो तो आपका तो बुले आप क्या जरूत है अब तो बैरागी हो गया बिरक्त हो गया माता पिता भी पधार गए उनकी सेवा के लिए अर्थ चाहना तेईस पुरश्चरण की है तो आप तब नहीं आई उनका तुम्हारे अनंत जन्मों में ऐसे 24 महापाप थे जिनके कारण मैं नहीं आप आ रहे थी अब वो तेईस पुरण से चरण से नस्ट पुरश्चरण से और चोविस्वा तुमने सन्यास लिया तो अब आप जो चाहो पर बूले आप चाहिए ने क्योंके सन्यासी होगे अब तो ब्रह्म प्राप्ति के लिए तो इससे आभाश होता है कि अगर हमारा बुरा प्रारब्द है तो हमको भोगना पड़ेगा हम कितना भी प्रयास करें तो हम क्या करें इसमें जिससे हमें परम शान्ति हो प्रभू के नाम का जब करते हुए उन पर दृष्टी लगाएं कि प्रारब्द से हमारा भरन पुशन सरीर का भले यह हमारा भरन पुशन आप से होगा नात तो वो एक ऐसे हैं जो आपके प्रारब्द को भी मिटा सुदामा जी को दरिद्रता का योग था ऐसी दरिद्रता कई कई दिन तक भिक्षा नहीं मिलती थी यह जितने भी चरित्र हमारे लिए उदारण है मांगने जाते थे तो मांगने से भी नहीं मिलता था कई कई दिन एक दिन की पतिनी ने कहा कि हमारा आपका तो चरणाम्रत से भी गुजारा दो दो इन तीन दिन हो चार दिन हो छोटे छोटे बच्चे तो मर जाएंगे ऐसे कुछ तो उनका स्री कृष्ण के सिवा हमारा कोई नहीं अब हम क्या कर सकते हैं प्रादध जब बिगड़ता है ना वो कोई सफलता नहीं होने देता तो एक दिन श्री रुक्मिनी जी प्रशाथ ठाकुर जी को भोगपा आ रही थी प्रोव ऐसे रोग दिया उदाश हो गए उनका प्रभु ऐसी स्थितिय हमने जब-जब आपकी देखी तो किसी भक्त को जब कस्ट होता है तब आपको ऐसे देखा है कौन शाभक्त है और क्या कस्ट है तो का एक शुदामा नाम के हमारे मित्र हैं कई दिन से भोजन भी उनको प्रभू आपकी मित्र और मैं आपकी दाशी मालक्षमी का उतार रुखने आप हुक्म कीजिए लोक-लोक की संपत्य वहाँ बोले उसको चाह नहीं है हमारे मित्र को चाह नहीं है और चाह ना होने पर हम भीवश हैं अगर वो चाह कर ले तो सारी बिवस्ता हो जाए तो बोले पैदा करो जाके चाह बोले उनकी हरदयम तो नहीं पैदा कर सकते हम भी क्योंकि जिस रदय में भगवान का आश्र है और निरंतर चिंतन है वहां माया की चाह नहीं होती उनकी पतिनी के रदय में बोले प्रयास करते हैं जाके भगवान संत वेश्च में कहे विक्षाम दे तो निकली अतित्य का सत्कार करना ग्रेश्ट का धर्म उता है हाँ जुड़ा और कहा हम अश्मर्थ हैं आपको भिक्षाम नहीं दे सकते हैं क्यों? बोले हम अपवित्र हैं हमारे उपर शूतक लगा हुआ है किस बात का शूतक? हमने एक पुत्र जन्मा है ठीक है हम दस बारा दिन बाद आ जाएंगे बोले नहीं आज ही वन अपवित्र रहेंगे वैसा कौन सब बोले दरिद्रता रूपी बिद्वान की पत्री हैं तो ऐसे उनका दरिद्रता रूपी पुत्र का जन्मा अर्था सीधे ये कि मैं नहीं दे सकती या देने योगी नहीं ऐसा न करें उनका मैं पवित्रता रूपी तो बोलगा दरिद्र कैसे हो शकती हो जिनकी पती के मित्र द्वारिकादिश भगवान स्री कृष्ण है वो दरिद्र कैसे हो सकता है एक बार कहो ना अपने पती से चले गए जो शुदामा जी आये तो खाक देखो आज एक अतित्य आये थे उनको मैं कुछ नहीं दे पाई मुझे बहुत कस्ट है कि मेरे पुत्र और आयो ही अतित्र कभी हम स्वागत नहीं कर सकती उनका भरन को आपके मित्र द्वारिकादिश प्रभू श्रीकृष्ण सुनामा जीन कहा बोले चले जाओ ना वो कुछ न कुछ शायोग कर देंगे तो बोले हम ऐसे मित्र नहीं बनाए तो हमारा सायोग करें कभी नहीं मर जाओंगा पर उनसे ये नहीं कोंगा कि बहुत दिन हो गए ठीक है पर मित्र के पास जाए तो कुछ लेके जाला चीए में पास तो कुछ नहीं ना परोश में जैसे किसी श्मांग ने गई तो अरे समय जब बिगड़ता कोई नहीं होता साथ एक ने थोड़ी उदारता दिखाई तो चावल पछोरने पर जो आगे कनका होते हैं चावल के जो प्राया वो लिए सुदामाजिन का हमारी प्रभू भाव की मुखे कुछ ले जाएंगे खाली आतो नहीं है पोट्री में सारांस में बता रहे हैं द्वार पालो ने देखा कि हड़ी हड़ी सरीर में कई जगे से फटे वस्तर भिवाई फटी हुई तो दिखाई दे रहा था दरिद्रता की मूर्ती है तो उनका किशे मिलना है तुमको उनका सिरी कृष्ण से बोले सभाल के बोलो क्योंकि पार्शद है अनंत को ब्रह्मा नाम की ब्रह्मा अजीब आदम है आपका नाम बिना किसी सब्धा के लिए रहा है हो कहरा सिरी कृष्ण से ब्रह्मा कूट पड़े भगवान तोड़े ओ पार्शद वोश्चर की ब्रह्मा जी संकर जी आते है तो वहां खड़े रहते हैं घंटो भगवान ऐसे भागे सुदामा जी को पता था ना हमारे रुक्मिणी जी के महल में रुक्मिणी जी के पलंग पर बैठालते हैं स्वयम चरण पकार के अब यह वई भोग क्या हाल चाल है कैसे हो प्रूब आप सब जानते हो आपकी बड़ी कृपाई तो ब्या हो गया हाँ ब्या भी हो गए बच्चे भी हो गया हमारे पास आयो तो कुछ तो कुछ लाए ही होगे अब सड़े से कपडे में चावल कैसे बड़ी बड़ी में वह महरानियास बगवान का चुप ऐसे अब बोले दे वह फिर चुक कर रहे हो हमारे इसके चोरी पहले की थी और फिर चुक कर रहे हो अपने हिम्मत नहीं पड़ रहे थे इतने महामहिम प्रभु को कैसे हो तंदुर भगवान ने ऐसे छीला ओहो आस तक मुझे ऐसा स्वाद नहीं मिला भगवान बढाई कर रहे देखो रुकमिनी जी के आखों में आशू आ गया उद्रस भगवान दूसरा पकड़ यहां तो ब सुदामा जी का स्वागत सम्हान को अच्छे कपड़े पहना है जब चलने लगे ला भगवान की तरफ हो देखते कामना नहीं पर कि देखा पतिली कह रहे थी जाओ के कुछ लो कुछ चले प्रभु हां ठीच है इधर से ऐसे चले जाना हाथ भी खाले प्रभु ने का देख सुदामा पूरी खड़ी जैसे द्वारिका उनको ब्रह्म हुआ कि मुझे लगता चलते चलते में पुना द्वारिका आ गया तो हां पूछ रहें कि भगवान के पाश बिधाता है उनका प्रभु यह तो गलत हो गया इनके भाग में हमने लिखा था चैसरी एश्वरे का नाश जीवन में नहीं एश्वरे चैसरी भगवान ने उसका उल्टा कर दिया यक्षश्री जैसे कुबेर का अथा धन का खजाना त्रिववन का खजान प्रभु इसके लिखाना हुई दरने किया आनांट ब्रम्भांद के समस्त कर दिया अब किसी की चले कि प्रभू को आगि तो इनके बागे में अब किसी की चलेगी प्रवू के आगे तो एक मात प्रारब्ध को मिटाने ना लिए भगवान कर तुम अकर तुम अन्यता कर तुम तो आप भगवान की शरण होकर उनका नाम जब कीजिए और उनसे प्रार्थना कीजिए कि आपको उचित लगे तो शमश चासे लड़ने का बल और बिवेक दीजे बात बन जाएगी